दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का। तो सेना भर्ती देखने वाले सभी लड़कों के लिए सबसे बड़ी जानकारी मैं लेके आ चुका हूं। जी हां, जितने भी लड़के चाहे जितने भी लड़कियां Army mein Bharti होना चाहते हैं लड़के, उनके लिए एक चीज़ ज़्यादा ज़रूरी है, उन्हें अच्छे नंबरों से पास होना अनिवार्य है। 2021 की बिल्कुल नई अपडेट में लेके आ चुका हूँ। आर्मी के जनरल एम एम नरवणे द्वारा जितने भी ऑफिशियल नोटिस Eligibility जारी होता है हम आपको बता देते हैं। तो अगर आप भी देख रहे हैं GD की भर्ती या Clerk की भर्ती या tradman की भर्ती या technician की भर्ती या नर्सिंग असिस्टेंट या हवलदार की भर्ती, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एंड तक आपके दिमाग का जितना भी सवाल है सभी का जवाब हम इसमें दे देंगे। तो Army mein Bharti hone ke liye अच्छे नंबर चाहिए और कितने नंबर होने अगर आपके पास होंगे तो आप कौन सी पोस्ट देख सकते हो। जी हाँ, अगर आप कम नंबर हैं तो दूसरी पोस्ट देखोगे, ज़्यादा नंबर है तो दूसरी पोस्ट Indian Army में देखोगे। ऐसा Indian Army का रूल है, पिछले कई सालों से चल रहा है, लेकिन इस रूल में क्या अपडेट आई है वो भी हम आपको बताने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो के साथ एंड तक बने रहेंगे तो आपके सारे डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे लिखा होगा Join Indian Army, बगल में होगा सब्सक्राइब का लाल बटन, फटाक से उसको प्रेस कर दीजिए और बगल में बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए ताकि Indian Army की हर एक जानकारी छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी आपको मिलती रहे। जैसे कि आपकी टीए की रैली हो गई, ठीक है, टीए की rally, open rally, general rally, sport की भर्ती हो गई, एनसीसी की भर्ती हो गई, चाहे आपकी और भी जो हाँ, कोटा की रैली आती है, रिलेशन भर्ती आती है, वो भी बता दिया जाता है। हाँ, physical, medical exam, practice set, live classes, सब कुछ इस चैनल द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। चलिए मैं जो काम की बात है वो आपको पहले बता देता हूँ। सबसे पहले बता दूं, ये देखिए एक राजस्थान बोर्ड का सर्टिफिकेट है, ये है राजस्थान बोर्ड का सर्टिफिकेट। अक्सर लड़के क्या करते हैं, उनका सर्टिफिकेट नंबर ये ऊपर वाला होता है, कोई कोई सीरियल नंबर, रोल नंबर डाल देता है, तो वहां से आर्मी की भर्ती से उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है। हाल ही में कल एक लड़के का कॉल आया था, बोला था सर हमने अपना सीरियल नंबर, मार्कशीट की नंबर की जगह सीरियल नंबर डाल दिया है, वहां पे हमें रैली में भगा दिया गया, अब हम क्या करें। मैंने कहा एक एप्लीकेशन लिखो, वहां पे जाके सही करा लो, अगर सही नहीं होगा तो तुम्हारे पास लास्ट ऑप्शन है नया रजिस्ट्रेशन। तो आप भी कभी ऐसी गलती मत कीजिएगा। फॉर्म भरने से पहले हर एक बात का ध्यान रखिएगा, एक छोटी सी गलती और लापरवाही आपको एग्जाम से बाहर निकलवा देगी, और एक नंबर भी गलत फिल करके फॉर्म भर दिए तो वो आपको बाहर निकाल दिया जाएगा, ठीक है। चलिए मैं कुछ नंबर बताने जा रहा हूँ, कुछ सर्टिफिकेट के नंबर दिखाने जा रहा हूँ। जैसे ये सीबीएसई बोर्ड का सर्टिफिकेट है तो ये ऊपर सर्टिफिकेट नंबर हो गया, ठीक है, और यहाँ पे इनके ये सीजीपीए में नंबर होता है तो 9.5 से गुणा करके मल्टीप्लाई करके नंबर में बदलना पड़ता है। ये तो कुछ सर्टिफिकेट थे और सब्जेक्ट के नंबर थे। अब किस पोस्ट को देखने के लिए कितने नंबर चाहिए वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये इस समय अपडेट में आपको 2021 का नया अपडेट दे रहा हूँ, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो भी भर्तियां होने वाली हैं या हो रही हैं। देखिए, जब भी आप एलिजिबल रहेंगे तो यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन देता है। यहाँ पे जितना भी ग्रीन में अप्लाई का ऑप्शन दे रहा है ना, इसका मतलब लड़का इसके योग्य है, इस भर्ती को अप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ GD, यानी टेंथ पास लड़के, अक्सर नब्बे परसेंट लड़के GD की वैकेंसी देखते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा पोस्ट होती हैं। तो GD में भर्ती होने के लिए आपको टेंथ पास होना अनिवार्य है और इसका सी ग्रेड या बी ग्रेड किसी भी ग्रेड से पास हो, लेकिन हर एक सब्जेक्ट में ईच एंड एवरी सब्जेक्ट जैसे मैथ, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, जो भी आपका पास है उसमें हर एक सब्जेक्ट में तैंतीस नंबर से ऊपर होना चाहिए out of hundred, out of hundred. और ऑल ओवर, ऑल ओवर आपका टोटल मिला के पैंतालीस परसेंट होना चाहिए, वो भी सौ परसेंट में से। इन बातों का ध्यान रखिएगा तो ही आप GD के एलिजिबल हो, नहीं तो नहीं हो। उसके बाद आ जाता है एट्थ पास tradman आ जाता है। एट्थ पास, अगर एट्थ पास हो, हर सब्जेक्ट में तैंतीस नंबर है तो आराम से आंख बंद करके फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। सबसे कम नंबर है तो, अगर पैंतालीस परसेंट नहीं है फिर भी चलेगा, लेकिन तैंतीस नंबर होने चाहिए, ठीक है। ये tradman के लिए था। यहाँ पे आ जाता है technician, सोल्जर technician के लिए आ जाता है। हर एक सब्जेक्ट में यहाँ साफ साफ बोल देता है कि चालीस परसेंट चाहिए, यानी चालीस नंबर चाहिए, और ऑल ओवर इसमें पचास परसेंट मांगता है। GD में पैंतालीस परसेंट मांगता है, इसमें पचास परसेंट मांगता है और Clerk में साठ परसेंट मांगता है। ऐसे ही एलिजिबिलिटी के ऊपर योग्यता बढ़ा दी जाती है। और technician ट्वेल्थ पास देखते हैं और साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ इसमें इंक्लूड विथ इंग्लिश होना चाहिए, ठीक है, technician के लिए। अगर वही Clerk देखते हैं तो Clerk के लिए आपको ट्वेल्थ की एलिजिबिलिटी चाहिए होती है और आपका स्ट्रीम, आप किसी भी स्ट्रीम से पास हो, जैसे लेट एग्जांपल आर्ट्स हैं, कॉमर्स है, साइंस है, तो आप आसानी से Clerk का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हर एक विषय में आपका पचास परसेंट होना चाहिए और आपके पास इंग्लिश भी होनी जरूरी है और ऑल ओवर आपका साठ परसेंट चाहिए। यहाँ पे इंग्लिश, मैथ, बुक अकाउंटेंट, इनमें से कोई भी ऑप्शनल एक सब्जेक्ट होना अनिवार्य है, ठीक है, तभी इसका फॉर्म अप्लाई करेंगे, नहीं तो लास्ट में जाके आपका फॉर्म ही सबमिट नहीं होगा, वहां पे दिखाएगा नॉट एलिजिबल और आपको वहां पे कैंसिल करके फिर दूसरे पोस्ट के लिए अप्लाई करना पड़ जाता है। इन बातों का ध्यान रखिएगा। अब सोल्जर नर्सिंग की बात कर लेते हैं। जब नर्सिंग की बात आती है तो इसके लिए सिंपली सेम technician जैसा है, इसके लिए भी सेम चालीस परसेंट हर एक नंबर में चाहिए और ऑल ओवर टोटल पचास परसेंट चाहिए होता है। उसके बाद एन ए वी टी की बात कर लेते हैं, इसमें गन वगैरह में जो काम मिलता है उसमें आर्मी में, तो इसमें चाहिए होता है आपको फिजिक्स केमिस्ट्री साइंस से ही पास होना चाहिए, बायोलॉजी भी होगा तो चलेगा। टोटल आपका चालीस परसेंट, चालीस नंबर हर एक सब्जेक्ट में होना चाहिए और ऑल ओवर पचास परसेंट। ये भी technician जैसा ही परसेंटेज है। इन तीनों का मिलता जुलता है, सबसे अधिक Clerk में मांगता है, ठीक है। उसके बाद soldier tech arm M N examiner, इसकी भी वैकेंसी आती है, जो एग्जाम करवाते हैं उनकी भी पोस्ट आती है, तो उसके लिए आपको हर एक सब्जेक्ट में सिर्फ चालीस परसेंट मांगता है और टोटल पचास परसेंट।
और इंटर आपको पास होना चाहिए। इसमें भी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ ही होता है, ठीक है। यानी चार पोस्ट हैं जिनमें एलिजिबिलिटी सेम है, लेकिन Clerk की अलग है और GD की अलग है, ठीक है। और सबसे कम tradman की है। tradman अगर एट्थ पास हो तो उसमें दो पोस्ट भर सकते हो, टेंथ पास हो तो अलग से दो पोस्ट भर सकते हो। tradman की चार पोस्ट होती हैं, मैस कीपर और हाउस कीपर कुछ ऐसे होते हैं, वाटर कैरियर तीन चार पोस्ट होती हैं अलग अलग। तो ये टेंथ और एट्थ के बेस पे मिलता है। और वही बात हवलदार की कर लेते हैं, तो हवलदार के लिए ग्रेजुएशन पास होना अनिवार्य होता है और हवलदार की दो साल में तीन साल में एक ही बार वैकेंसी आती है, तो वो भी आएगी तो हम आपको बता देंगे। अगर यहाँ तक आपको जानकारी समझ में आई हो, अब भी कोई दिमाग का सवाल, जैसे ये सीजीपीए में सारे सब्जेक्ट आप देख सकते हैं, इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस, पांच सब्जेक्ट मैक्सिमम होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा क्लास टेंथ में। यहाँ इस लड़के के सब्जेक्ट के नंबर देख सकते हैं, यहाँ पे तिरसठ, ठीक है, यहाँ पे डी टू। मतलब अभी भी आपके दिमाग में कोई सवाल हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो और फटाक से चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि सारी अपडेट मिले। अगर इतनी एलिजिबल आप नहीं है तो आप आर्मी का कोई भी फॉर्म नहीं भर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिए। और आज की डेट में पढ़ा लिखा होना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है, तभी कोई भर्ती देखेंगे, नहीं तो भर्ती भी नहीं देख सकते। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। फिर से मिलेंगे अच्छी जानकारी के साथ।